पूछ ले, क्योंकि अगर इतने सारे क्वेश्चन बनाने भी हैं तो इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो कुछ चीज़ें बार बार आंखों के सामने से निकले जाएं तो भी अच्छी है। अब जैसे बुक पढ़ी शॉर्ट में, अगर कुछ लगा मुझे लिखने लायक तो लिखा, बाकी क्वेश्चन आंसर किए, वो मैंने पीडीएफ बना के इसलिए भेजी है, एक बार तुम भी उसको गो थ्रू कर लेना। गो थ्रू कर लिया वैसे आकांक्षा उससे?
नहीं भैया।
तो हाँ, तो आज इसको कर लेना।
वो
इसका मैं बेसिक बता देता हूँ, फिर तो क्वेश्चन आंसर डायरेक्ट अटेम्प्ट करना। मतलब दो चार बातें ही हमारी आंखों से निकलती भी रहीं, इसलिए मैंने सोचा इसको लिख भी लेंगे। तो ये फंक्शन वाली कल की वीडियो है तो इसके आगे ही लिख देता हूँ, दोनों सेंड कर दूंगा आपको। एक तो पाइथन किसने बनाई, मतलब ये क्वेश्चन बन सकता है, है ना।
हाँ,
Guido van Rossum
हाँ,
गाइडो हाँ, ऐसे करके कुछ नाम था।
कब बनी है?
नहीं
1991।
हाँ,
हम्म नाइनटीन नाइनटी नाइन नहीं नाइनटीन नाइनटी वन।
नहीं नाइनटी नाइन।
1991 में बनी है, ठीक है। और बनी कहाँ पे है? नीदरलैंड में।
नीदरलैंड में बनी थी वहाँ के national institute of mathematics.
हाँ, mathematics and computer science में, ठीक है, नीदरलैंड में हो गया।
हाँ जी।
इसके बाद अब जैसे पाइथन में कौन कौन सी है, पाइथन कौन कैसी है, क्रॉस प्लेटफॉर्म है, ये चीजें पता होनी चाहिए।
जी।
क्रॉस प्लेटफॉर्म का मतलब होता है जैसे विंडोज, इन पे सब पे चल सकती है ना।
हाँ जी। अच्छा आप ये वो वाले कह रहे हो क्या जो आपने एक इनिशियली पीडीएफ भेजी थी वो?
नहीं नहीं, अभी भेजी थी ना परसों, पीडीएफ भेजी थी 120 पेज के करीब।
हाँ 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 हाँ।
हम्म।
हाँ उसके मैंने देखे थे मतलब अ, चार पांच पेज देखे थे मैंने उसके।
उसके मैंने क्वेश्चन आंसर्स वाली ही वो बुक स्कैन करके क्वेश्चन आंसर्स का ही करके भेज दिया था।
हम्म हम्म।
फ्री है, फ्री का मतलब अब हमें डाउनलोड करने के लिए कोई पैसे तो लगते नहीं।
जी।
ओपन सोर्स है, मतलब हम इसमें इसका सोर्स कोड हमारे पास अवेलेबल है, that means हम चाहें तो चेंज कर सकते हैं, है ना।
और ओपन सोर्स है। चेंज भी कर सकते हैं।
पोर्टेबल है, मतलब आप एक जगह प्रोग्राम बना रहे हैं दूसरी जगह चलाएंगे तो भी वो वर्क करेगा, ठीक है।
जी।
और जैसे कुछ लैंग्वेज में ये होता है कि एक्सटेंसिबल है, इसका मतलब क्या होता है? एक्सटेंसिबल है जैसे, तो इसका मतलब क्या होता है? ये एम्बेडेड है, इसका मतलब ये सपोर्ट करती है।
मतलब अगर
जैसे एक्सटेंसिबल का मतलब डेटा टाइप में आता है, जे-, जैसे सी हमें सपोर्ट करती है एक्सटेंसिबिलिटी, इसका मतलब है हम अपना खुद का नया डेटा टाइप भी बना सकते हैं। लाइक सी में, सी प्लस प्लस में, इस फॉर्म में जैसे हमारे पास स्ट्रक्ट है, तो स्ट्रक्ट हमें क्या फीचर देता है, हम खुद का अपना डेटा टाइप भी चाहे तो क्रिएट कर सकते हैं ना, तो वो एक्सटेंसिबल का फीचर होता है। एंड एम्बेडेड, अब यहाँ पे ये चीज क्या है कि वो तो कर ही सकते हैं हम, इसके अलावा हमारे पास ये भी है कि आप ये सी और सी प्लस प्लस को भी मतलब प्रोग्राम्स को सपोर्ट करता है। मतलब अगर हम इस फीचर में भी यहाँ पे लिखेंगे ना, जो ये पाइथन लैंग्वेज बनी है बेसिकली इसने सी को ही यूज किया है, है ना। क्लियर है?
जी।
मतलब सी की चीजों को ही ध्यान में रखते हुए चीजें बनी है। एक सी और इसमें जो मेन डिफरेंस है ना, मतलब अगर हम इसकी नेगेटिविटी की या चीज की बात करें, नेगेटिविटी का मैंने कुछ लिखा तो नहीं था, बट मेन चीज जैसे सी में आप पॉइंटर्स से डील करते हैं ना, सी में आपके पास क्या होता है, पॉइंटर्स होता है, और सी प्लस प्लस में भी होता है। तो पॉइंटर्स होने की वजह से ना C is very closer to hardware, है ना।
जी।
लेकिन यहाँ पे इसकी हार्डवेयर से क्लोजनेस नहीं है, है ना। पाइथन में Python is not close to hardware,
जी।
बस ये इसका मतलब। तभी तो देखो अब भी जो मेन काम होता है ना, या ओएस या किसी चीज से रिलेटेड प्रोग्रामिंग होती है, तो उसमें आज भी सी, सी प्लस प्लस काफी हद तक यही चलती है। रीजन क्या है, वो हार्डवेयर के बिल्कुल क्लोज है और इसमें चीज करना, और जैसे पाइथन क्या है, मतलब एक तरीके से बहुत ज्यादा, मतलब एक तरीके बल्कि है, साइज इसका ज्यादा है, है ना, ठीक है। तो पाइथन का साइज भी तुम्हारा ज्यादा, मतलब कोड का <clears throat> चीजें लगती हैं।
Yes sir.
लेकिन अगर पाइथन की हम बात करें तो ये मतलब जैसे बुक में लिखा था three to five times less time लेता है
हाँ जी।
कोड लिखने में as compare to other languages, मान लो जावा या कुछ और, ठीक। तो ये तो इसके नेगेटिविटी की बात हो गई। और इसके बाद हाँ <coughs> अरे कुछ और बात भी एक दिमाग में आई थी, क्या था, हम्म, चलो जो भी है।
और इसमें टाइम भी ज़्यादा लेता है ये, एग्जीक्यूशन टाइम ज़्यादा है इसका।
पाइथन कैसी होती है, केस सेंसिटिव होती है कि नहीं होती है?
होती है।
केस सेंसिटिव होती है, मतलब अब अगर हम प्रिंट स्मॉल में लिखते हैं तो हमें प्रिंट स्मॉल में ही लिखना पड़ेगा, केस सेंसिटिव होती है, ठीक है। और इसके अलावा हम्म, हमारे पास क्या मेन फीचर होता है? अच्छा, पाइथन इंटरप्रेटेड है या कंपाइल्ड है या बोथ है?
बोथ।
बोथ नहीं लगाना, इंटरप्रेटेड लैंग्वेज ओनली।
ए, उसी में ही लिखा हुआ था कि
उसी में लिखा हुआ था कि मतलब अगर आप कुछ शॉर्ट कोड बनाते हैं, उसका स्क्रिप्ट का सब पार्ट करते हैं तो उसको वो कर सकते हैं पार्शियली, बट अगर ये ऑप्शन की फॉर्म में आएगा तो आपको इंटरप्रेटेड लैंग्वेज ही लगानी है, ठीक है।
हाँ। तो इंटरप्रेटेड हाँ।
तो Python is a interpreted language, ठीक। बोथ का ऑप्शन पे नहीं जाना है, क्योंकि फिर ये को अब हमने भी जैसे शुरू की वो चीज़ देखी, उसके बाद मैंने क्वेश्चन देखा तो वो इंटरप्रेटेड लैंग्वेज ही आंसर दे रहा था, फिर एक दो जगह कहीं पे वैसे चेक किया तो वो भी वैसा ही दिखा रहा था, ठीक है। अभी कोई बहुत सही इसका फीचर ध्यान आया था, वो दिमाग से निकल गया, खैर चलो। और इसमें आपको पता है जैसे हम ये लिखते हैं इफ हमने लिख दिया a less than equals to four, colon लगाते हैं, एंटर मारते हैं, तो आपको पता है इंडेंटेशन आ जाती है ना, मतलब यहाँ से।
जी।
अब अगर मैं मान लो यहाँ पे ये चल रही है, आप जितनी बार भी एंटर प्रेस करेंगे यहाँ से करेंगे, इस चीज को ही क्या बोलते हैं, ऑटोमेटिकली इंडेंटेशन बोलते हैं, है ना।
हुँ।
Yes sir.
तो इसका जो इंडेंटेशन बनेगी वो कितने की बनती है, इसकी लेंथ कितनी होती है इंडेंटेशन की,
नहीं, 1 से आप ज़्यादा मतलब 1 से ज़्यादा होनी चाहिए बस।
By default length Indentation की डिफॉल्ट जो होगा वो होती है फोर, फोर स्पेसेस, ठीक है।
मिनिम minimum.
अब ये ऐसी चीजें है ना, मतलब हम इंडेंटेशन ठीक है ओके, हम इतने प्रोग्राम बनाए वाइल में, या यहाँ पे मैं दोबारा कोई इफ ले लेता और यहाँ पे कुछ कंडीशन लिखता, यहाँ मारता तो ऑटोमेटिकली इंडेंटेशन यहाँ से रखता, अब इसका यहाँ पे चलता, जब मैं बैक करूंगा तो ये यहाँ पे आएगा, फिर मैं बैक करूंगा तो ये यहाँ पे आएगा, है ना। इस तरीके से करके काम चल रहा है। तो डिफॉल्ट स्पेस इसका फोर है, बाकी लिमिट कुछ नहीं है, आप चाहें तो एक रखें, चाहे दो रखें, चाहे चार रखें, चाहे आठ रखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट फिर वो उस ब्लॉक का साइज सेम होना चाहिए। तो डिफॉल्ट इंडेंटेशन कितनी है, चार है, ये भी अब मान लो क्वेश्चन ऐसा आ जाए तो फिर तो देखते रहेंगे ना हम। ओके, क्लियर है क्या?
जी।
Yes sir.
अब इसके अंदर एक और इसी से रिलेटेड था, कीवर्ड्स कितने हैं इसमें, कीवर्ड्स इन Python कितने?
Forty four. Forty four.
Forty four ना थे यार, शायद सेवेंटी नाइन थे, thirty Three भी ना थे शायद, सेवेंटी नाइन थे।
Thirty three thirty three.
मैं एक बार गूगल करके देखता हूँ, सेवेंटी नाइन थे I think so. Keywords in Python, total keywords in Python thirty three keywords हैं, थर्टी थ्री ही है भाई, ठीक है। तो उसके अंदर कितने होते हैं आपके पास, सी लैंग्वेज में बत्तीस होता है वैसे, है ना। फिर सेवेंटी नाइन क्या था, कुछ तो सेवेंटी नाइन था भाई। <coughs> अभी ऐसी चीज है ना जो कुछ डायरेक्ट है, है ना। अब या तो हम लैंग्वेज पे बहुत ज्यादा समय बिताएँ, जैसे सी के तो मोस्टली अगर हम लिखना शुरू करें ना तो बत्तीस के बत्तीस कीवर्ड लिख भी सकते हैं, लेकिन पाइथन पे जैसे इतना ज्यादा अगर काम नहीं किया तो आप थर्टी थ्री कीवर्ड्स अभी तो सोच नहीं पाएँगे ना, लिख नहीं पाएँगे। जैसे वहाँ पे तो डेटा टाइप के इतने थे कि इंट फ्लोट ये सब कुछ लिख लिया, ऐसा कर लिया, ठीक, क्लियर हो गया क्या? सेवेंटी नाइन कुछ तो था, चलो ध्यान। अच्छा वो क्या थी पता है, शायद एक सेकंड में देखता हूँ, आइडेंटिफायर की लेंथ थी शायद, लेंथ इन पाइथन, यस। जैसे सी में उसको मेरे ख्याल से फोर्टी नाइन समथिंग कुछ कैरेक्टर ना, कि इससे बड़ा कैरेक्टर आप नहीं लिख सकते।
Yes sir.
Identifiers की लेंथ इन पाइथन वो कितनी है आपकी, सेवेंटी नाइन कैरेक्टर्स है। आइडेंटिफायर की लेंथ समझ रहे हैं? आइडेंटिफायर आपको पता है क्या होता है, जैसे आप कोई भी नाम दे सकते हैं। मान लीजिए मैं फंक्शन का नाम रख रहा हूं सम ऑफ, मान लो नेचुरल नंबर, है ना, नेचुरल नंबर्स, क्योंकि अब हम प्रोग्राम जब छोटे बनाते हैं, मान लो एक प्रोग्राम में हजारों फंक्शन यूज हो रहे हैं, आप सम या उल्टा सीधा नाम लेंगे तो नहीं चलेगा ना।
जो भी नेम वेरिएबल।
तो अब सम ऑफ नेचुरल नंबर्स आप रख रहे हैं, अंडरस्कोर करके इसको रख रहे हैं, तो इसमें भी काफी वर्ड्स हो गए, अराउंड बीस बाईस हो गए होंगे, ठीक है। तो आप मैक्सिमम ऐसी लेंथ कितनी रख सकते हैं आइडेंटिफायर की, तो आइडेंटिफायर क्या होता है, जो भी कोई आप नाम देते हैं तो इसकी जो मैक्सिमम लेंथ होती है वो सेवेंटी थ्री है। तो ये दोनों क्वेश्चन भी अब ये ऐसी ऐसी चीजें यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक। कुछ शॉर्टकट कमांड्स होती हैं, सारी शॉर्टकट कमांड्स की हम कोशिश करें इस पे ही लिख लेंगे।
ये तो बात समझ गए होंगे ना आप, आइडेंटिफायर की लेंथ का मतलब क्या है। इसको यहाँ पे लिख भी दूं अगर लिखना है तो, सम ऑफ नेचुरल नंबर्स, यहाँ पे मान लो आपने इक्वल्स टू जीरो इनिशियलाइज कर रखा है, बाद में आप इसका नाम कुछ और मतलब जो प्लस प्लस करके जो आता रहेगा वो आता रहेगा, ठीक है।
Yes sir.
तो ये हो गया। अच्छा, इसमें एक वो था कि क्विट करने के लिए, जैसे अब हम ये रोज बंद करते हैं तो मैं तो एल्ट प्लस एफ फोर से कर लेता हूँ। अब मैंने क्वेश्चन देखा उसमें एल्ट एफ फोर था नहीं ऑप्शन में, मतलब पाइथन की विंडो को बंद करने के लिए आप क्या करेंगे, तो एल्ट एफ फोर से तो आप नॉर्मली भी सारी विंडो बंद करते हैं ना, करते हैं कि नहीं।
Yes sir.
तो अब दूसरा ऑप्शन क्या है, किस चीज से बंद कर सकते हैं,
ऑल्ट प्लस क्यू था शायद सर।
कंट्रोल प्लस क्यू था,
अच्छा हाँ।
कंट्रोल प्लस क्यू है। ये दोनों किसके लिए, पाइथन की विंडो से एग्जिट करने के लिए, ठीक है। एक और शॉर्टकट की थी इसमें, जैसे हम, हम्म, कोई भी कमांड लिख रहे हैं, अब मान लो उसी में थोड़ा सा चेंज करके हमें लिखना हो, तो उस काम के लिए हम क्या करते हैं, मतलब प्रीवियस कमांड को रिपीट करने के लिए, उसके लिए हम करेंगे एल्ट प्लस पी। किसके लिए, प्रीवियस कमांड को रिपीट करने के लिए। क्लियर हुआ?
जी।
देखो बच्चों, ये कुछ भी इस तरीके का जो एटलीस्ट उसके अंदर दे रखा है, वहां से कुछ भी चीज वो छोटी मोटी पूछ सकता है। अब पाइथन के अंदर आपको पता है दो मोड में रन हो जाता है, स्क्रिप्ट मोड में और इंटरेक्टिव मोड में, है ना।
इंटरैक्टिव मोड।
स्क्रिप्ट मोड का दूसरा नाम क्या है? अच्छा, इनमें से पाइथन शेल किसको बोलते होंगे?
जिसमें वो मिल चलती है स्क्रिप्ट।
ना इंटरेक्टिव मोड को।
हाँ इंटरैक्टिव.
देख, अब मान ले आकांक्षा ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना फिर आदमी कि मान ले Python shell is also known as, है ना, तो वो इंटरेक्टिव मोड को कहता है पाइथन का शेल, ठीक। और स्क्रिप्ट मोड को हम कौन सा बोलते हैं बताओ, कोई किसी ने किया हो तो?
Idle shell.
Python editor बोलते हैं उसको। अब देखो आप कैसे ध्यान रख सकते हैं, एडिटर में आप क्या करते हैं, स्क्रिप्ट मोड कौन सा होता है जिसमें आप पूरा प्रोग्राम लिखते हैं और लिख के सेव करके कुछ चीज कर लेते हैं।
जी।
अब आप एक बात बताइए, इंटरेक्टिव मोड में अगर मैं काम कर रहा हूं, मैंने लिख दिया मान लो प्रिंट हेलो, है ना, एंटर कर दिया मैंने यहाँ पे, इसकी आउटपुट दिख जाएगी। क्या आप इसमें ऊपर जाके कुछ चेंज कर सकते हैं, इसको एडिट कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। एडिट कर सकते हैं इसको? नहीं कर सकते। कॉपी करूंगा, अगली लाइन में अगर कुछ चेंज करके लिखना होगा वो करूंगा, इस लाइन को चेंज नहीं कर सकता, है ना। लेकिन स्क्रिप्ट मोड में तो आप न्यू फाइल खोलते हैं, उस फाइल के अंदर कुछ भी लिखते हैं, तो चाहे तो एडिटिंग करे कुछ करे, पूरे को सेव करेंगे तब आप काम करेंगे। तो इसलिए उसे कैसे, पाइथन एडिटर है, और ये क्या कहलाता है, पाइथन शेल। समझ आ गई कि नहीं?
जी।
Yes sir.
<clears throat> तो मान लो ये क्वेश्चन बन सकता है भाई मेरे हिसाब से, इसमें से दो चार तो जरूर मिलेंगे आपको। तो पाइथन शैल हो गया इसको। और अब जैसे इसमें से अगर हम बात करें, मतलब ऐसा क्वेश्चन उसमें आउटपुट में या ट्रू फॉल्स में दो तीन जगह दे रखा था कि, क्योंकि मान लो क्वेश्चन कोई बनाएगा भी ना, पाइथन अगर यूज हो रही है किसी चीज में, मान लो फॉर एग्जांपल इंडस्ट्री पर्पज के लिए यूज हो रही है, तो इंडस्ट्री पर्पज में तो पाइथन के अंदर तो इतनी लाइब्रेरीज हैं, इतनी लाइब्रेरीज हैं कि बहुत सारी है ना। तो इंडस्ट्री में जिस एप्लीकेशन के ओरिएंटेड काम हो रहा होगा उसमें वो यूज हो रही होगी, ठीक है। तो वो बंदा तो बैठ के पेपर बनाएगा नहीं, पेपर कौन बनाएगा? इलेवन ट्वेल्थ वाला ही कोई सीबीएसई का, जो सीबीएसई में ये चीज देख रहा होगा। और सीबीएसई के पास अपना कोई रिसोर्स पर्सन ऐसे तो कहीं से लेके नहीं आएंगे, वो भी किसी टीचर या किसी को ही देखेंगे ना, जो एनसीईआरटी या कहीं पे हो। रिसोर्स पर्सन कैसे बन जाता है कि लाइक अभी हम एनआईओएस में बुक लिख रहे हैं तो वो कौन लिख रहे हैं, अगर वो फर्स्ट टू एट्थ वाली लिखनी है या नाइन टू ट्वेल्थ वाली लिखनी है तो कोशिश करते हैं कोई टीजीटी पीजीटी, मान लो कोई केवीएस से मिल गया, कोई एनवीएस से मिल गया, कोई दिल्ली गवर्नमेंट से मिल गया, है ना, डीओई से, या कहीं से भी जो मिल रहे हैं जो इस सब्जेक्ट स्पेसिफिक रिलेटेड है। ये थोड़ी है वो पीएचडी करे हुए किसी प्रोफेसर को यूनिवर्सिटी के उठा के इनसे बुक लिखवा रहे हैं, नहीं, क्योंकि वो स्कूल लेवल पर अगर काम करवा रहे हैं तो किससे करवा रहे हैं, जो स्कूल लेवल पर टीचिंग या चीज कर रहा हो। मतलब ये अब मुझे तो पता नहीं भाई सीबीएसई में कौन बना रहा होगा, बट I think so, है ना। अब सीबीएसई में कुछ भी होता है तो मान लो कॉपी चेकिंग करनी हो, कुछ करनी हो तो टीचर्स को ही तो कराते हैं जो इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा रहे हैं तो।
Yes sir.
<clears throat> तो पेपर भी शायद वही बना रहे होंगे भाई।
Yes sir.
ओके चलो, तो यानी क्वेश्चन बनेंगे तो शायद से यही इन्हीं चीजों से बननी चाहिए। एक तो पाइथन को सेव करने के लिए, अच्छा प्रोग्राम सेव करने के लिए, तो ये तो हम डेली करते हैं। किससे सेव करते हैं? स्क्रिप्ट मोड वाला प्रोग्राम डॉट पी वाई से।
P Y.
और किस चीज से कर सकते हैं, किसी ने पढ़ा?
P W I
P Y P Y W.
P Y W से।
हाँ पी वाई डब्ल्यू।
हाँ, तो ये चीज अब हमने इस वाले से कभी सेव नहीं किया तो इस वाले को भी देख लेना है, पी वाई डब्ल्यू से सेव कर लेते हैं। और क्या बात, हाँ पढ़ ली भाई।
अनु भैया ने पूरी पीडीएफ पढ़ ली। हम्म।
और क्या चीज थी? हम्म, हाँ वो वाले क्वेश्चन निकल जाएगा फिर। क्वेश्चन था कि स्क्रिप्ट मोड या इंटरेक्टिव मोड में, जैसे अगर हम एडिटिंग, अगर हम मान लो उसके लिए कर रहे हैं, क्या बोलते हैं उसको, एरर फाइंड आउट करने को क्या बोलते हैं, टेस्टिंग वगैरह के लिए, तो टेस्टिंग के लिए कौन सा मोड ज्यादा बढ़िया है, कौन सा ज्यादा सुटेबल है, स्क्रिप्ट मोड या इंटरेक्टिव मोड?
इंटरैक्टिव Interactive
कौन सा? interactive mode.
Interactive.
तो ये तुम्हारा इंटरेक्टिव मोड क्या है?
इंटरैक्टिव।
टेस्टिंग के लिए इंटरेक्टिव।
हाँ, सुटेबल फॉर, फॉर टेस्टिंग। अब जैसे ये इसकी एडवांटेज में लिख रखा है, वो not advantage में लिख रखा है। स्क्रिप्ट मोड कब यूजफुल है? जब हमें कोई बड़ा प्रोग्राम करना है तो हम एक साथ उसको सारे को लिख लेते हैं, फिर उसकी फाइनली आउटपुट लेटर ऑन देख लेते हैं सेव करने के बाद, रन करने के। तो स्क्रिप्ट मोड में वो तब करेंगे, इंटरेक्टिव मोड में आप जैसे कुछ लिख रहे हैं कि अच्छा ये क्या काम करेगा, तो उस चीज को टेस्ट करने के लिए हम डन। अब देखो जनरली हमने जितने भी प्रोग्राम आप खुद से देखिए, हमने स्लाइसिंग की जितनी चीजें रन की या किसी भी चीज की, तो हमने किस मोड में की है? इंटरेक्टिव में, है ना। लिखा उसको आउटपुट आई, लिखा उसको आउटपुट आई, लिखा उसको आउटपुट आई। क्लियर हुई बात क्या?
Yes sir.
Okay, मेरे ख्याल से भाई ये दोनों चीज वेरी इंपॉर्टेंट है, I think so, जैसा मुझे फील हो रहा है, ठीक है, तो वहाँ से चीज बन सकती है। और अच्छा हाँ, एक इस चीज को क्या बोलते हैं, जो <coughs> क्या बोलते हैं इसको, this is also known as,
Prompt, primary prompt.
तो इसे पाइथन का प्रॉम्प्ट बोलते हैं या प्रॉम्प्ट आप कह सकते हैं, ठीक है, प्रॉम्प्ट और पाइथन प्रॉम्प्ट,
और सर प्राइमरी प्रॉम्प्ट भी होता है ये वाला।
ठीक है। हाँ तो एक ही है, मतलब प्राइमरी प्रॉम्प्ट भी लिख लेते हैं।
वो सर जैसे एक इसमें जैसे हम लोग कोई इंटरमीडिएट काम करेंगे ना, इसका रिजल्ट के बाद कुछ और देना होगा तो एक डॉट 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 और आता है, उसे बोलते हैं सेकेंडरी प्रॉम्प्ट.
हाँ ओके, तो डॉट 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 ये क्या हो गया आपका, secondary Prompt,
Secondary prompt. Yes sir.
ठीक है। चलिए इसके बाद आपके पास और आईडीएलई आपको पता ही है, आईडीएलई की फुल फॉर्म क्या होती है, यूजुअली सब में,
Integrated development and learning environment.
हाँ सब में क्या होता था, आईडीई होता था ना, यहाँ पे आईडीएलई है, तो integrated development and learning environment है यहाँ पे, ठीक है।
Yes sir.
अच्छा पाइथन को हम वो भी बोलते हैं क्या, हम्म, ये तो हो गया, इसकी लिखने की तो जरूरत नहीं है ना, integrated development and learning environment, ठीक है। और पाइथन को हम बोलते हैं डायनेमिक टाइप की भी लैंग्वेज है ना, डायनेमिक लैंग्वेज बोलते हैं, क्यों बोलते हैं,
Yes sir. Sir क्योंकि इसमें डेटा टाइप स्पेसिफाई करने की जरूरत नहीं होती है, ये अपने आप उसको कर लेता है।
हाँ तो नो नीड टू स्पेसिफाई डेटा टाइप है ना।
जब हम।
जैसे अब मान लो मैं लिखूँगा इंट ए इक्वल्स टू दस या इंट ए मैंने डिफाइन कर दिया, तो थ्रू आउट अभी इंटीजर ही रहेगा। आपको पता है पाइथन में अभी आपने ए बराबर दस लिख रखा है, थोड़ी देर में आप ए बराबर स्ट्रिंग लिख दो तो अब इसके अंदर क्या चला जाएगा, स्ट्रिंग चला जाएगा। उसके थोड़ी देर में आपको काम करते करते ए बराबर सेवन पॉइंट फाइव लिख दिया, अभी अपने आप क्या बन जाएगा, फ्लोट बन जाएगा, है ना। तो पाइथन में आपको पता है कि कुछ भी आप डाल सकते हैं वेरिएबल में। और जनरली ये तो क्या है, कंटेनर्स में ऑलरेडी चीजें पड़ी हैं, ये क्या है जस्ट नेम है, वो उस कंटेनर का नेम हो जाता है उस टाइम तक। अगर आप किसी स्ट्रिंग में कर देंगे तो किसी बॉक्स पे स्ट्रिंग पड़ा होगा और इसको ये पॉइंट आउट करने लगेगा। Is it clear? Hello, okay, तो इसलिए इसको ये बोलता है।
Yes sir.
अब इसके बाद जैसे अ, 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 ये सभी लैंग्वेज में होता है कि टोकन क्या है, है ना, हर लैंग्वेज में टोकन पढ़ा है हमने कि टोकन क्या होता है। एक क्वेश्चन भी आ जाता है, जैसे मैंने आपको सी पढ़ाई थी कि प्रिंट एफ आप काउंट करें नंबर ऑफ टोकन्स कितने हैं, है ना। तो यहाँ जैसे आप टोकन का एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो हैश दिस इज कमेंट, और मैंने यहाँ पे ले लिया ए बराबर दस और एक्स बराबर ए प्लस बी।
Yes sir.
अगर मैं ऐसा लिखूं, अच्छा ये प्रोग्राम मैं लिखूं और इसको रन करूँ तो क्या होगा, एनीवन? अगर मैं ऐसा लिख दूँ what will happen? इसके बाद मैं चलो प्रिंट एक्स भी लिख देता हूँ। <coughs>
सर बी अनडिफाइंड होगा।
अनडिफाइंड सिंबल बी की एरर आ जाएगी, अनडिफाइंड बी, समझ रहे हैं ना आप, क्योंकि आपने बी डिफाइन नहीं किया। तो इंस्टेड इस लाइन के अगर मैं यहाँ पे लिख दूं ए कॉमा बी बराबर दस कॉमा बीस, अभी ठीक है मामला, है ना। तो अब हमें यहाँ पे फिलहाल इसको चेंज करने के लिए, चलो मैं यहाँ पे, हम्म, तो मुझे टोकन काउंट करने थे फिलहाल, तो मैं यहाँ पे दोबारा लिख देता हूँ this is comment a comma b equals to दस कॉमा बीस।
हाँ जी सर।
इसके अंदर टोकन काउंट करो जल्दी,
एक दो तीन चार छः सात सोलह।
सोलह। कोई और भाई
ये वाली लाइन भी काउंट होगी, हैश this is comment.
देखो तुम क्या करना है, करिए भाई काउंट तूने, क्या नाम है
सात।
गौरव,
यस सर। ग्यारह बारह तेरह चौदह सोलह ही है।
तेईस तेईस है।
एक दो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, तेईस कहाँ से लग रहा है? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस।
स्पेस भी तो काउंट होगा, स्पेस भी काउंट होएगा।
भाई साहब स्पेस हमसे लग गया, स्पेस लगाना थोड़ी चाह रहे थे हम, कहाँ पे स्पेस है? अच्छा ये वाला स्पेस, ये वाला स्पेस।
सर ये ऊपर वाली लाइन का नहीं पता था मेरे को, ये भी काउंट होता है हैश this is काउंट, ये भी काउंट होता है।
सुनो सुनो अब मेरी बात सुनो, यही चीज तुम्हें बताने के लिए लिखा है, इंपॉर्टेंट चीज ये है, ठीक है। कमेंट को काउंट नहीं करते,
हाँ जी sir.
Comment will not be counted. समझ में आ गई क्या निताश्री? यानी टोकन कितने होंगे?
यस।
एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। क्लियर हुई बात?
क्लियर।
Yes sir.
अब देखो यहाँ पे ये टोकन्स हैं सारे के सारे, तो आइडेंटिफायर्स हो सकते हैं। अब देखो इसमें पहले वाले टोकन कौन है? ये वन वाला है, समझ में आ रही है? ये सारे वन वाले टोकन्स हैं, ये जहां पे मैंने वन लिख दिया। कीवर्ड्स, कीवर्ड यहाँ पे कोई सा भी यूज नहीं किया हमने, तो अभी सेकंड वाला कोई नहीं है। लिटरल या कांस्टेंट की बात करें तो ये तीन नंबर वाले हैं, समझ में आ रही है कि बात? ऑपरेटर्स की बात करें तो ये इक्वल टू वाला फोर नंबर, फोर नंबर और ये वाला फोर नंबर हो गया। क्लियर है?
बोलिए।
Yes sir.
Operators हो गया। अब इसके बाद जैसे पंचुएटर्स या डेलीमीटर्स हो सकते हैं, तो जैसे ये ब्रैकेट्स लगा रहे हैं क्या है तुम्हारे, पंचुएटर या डेलीमीटर हो गए, ठीक है। तो ये अब जब जैसे तुम्हारा क्या प्रिंट, तुम्हारा
कि भैया print print keyword.
Print keyword होगा ना सर?
प्रिंट कीवर्ड में आ जाएगा। वैसे प्रिंट कीवर्ड तो नहीं होता, प्रिंट तो एक फंक्शन है ना, है ना। तो यूजुअली जो फंक्शंस होंगे वो भी अभी मैं मिस कर रखा है, बट वो भी यहाँ पे आते हैं। बट मैंने आपको ये समझाने के लिए एक छोटा सा लिखा, इसमें दो इंपॉर्टेंट रीजंस थे। एक तो हमें ये पता चल जाए भाई आइडेंटिफायर क्या होता है, कीवर्ड पता तो हमें है, है ना, काउंट भी हम कर ही लेते हैं, But कई बार कि सर लिटरल क्या होता है, कांस्टेंट क्या होता है, आदमी उलझा रहता है।
Yes sir.
तो एक बार बताओ, ए बराबर दस लिख दिया मैंने, तो दस is a literal. अब पंद्रह लिख दे तो वो भी लिटरल है, बट वो वैल्यू आप उस टाइम दे चुके ना, आप उसके बाद उसमें दो जोड़ दो, घटा दो, तो वो भी एक लिटरल है। Is it clear? बोलिए।
Yes yes sir.
अब इसके बाद मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी, और ये मेरे हिसाब से वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कमेंट्स काउंट नहीं होते। और ठीक है, क्लियर। कमेंट बनाने का सी में इसमें तरीका क्या है कमेंट बनाने का? दो तरीके की कमेंट हो सकती है, सिंगल लाइन और multi line. Single line comment बनाते हैं आप किससे? हैश लिख के। तो किसी भी लाइन के पास आप हैश लिख सकते हैं, नेस्टेड भी हो सकती है, इन इन लाइन भी हो सकती है।
Hash से।
इन लाइन कमेंट का मतलब है ए बराबर दस, तो आप यहाँ लिख दो डिफाइंड ए, है ना, ऐसा लिख सकते हैं ना, या defined a as integer. Clear हो गई बात? तो ये इन लाइन कमेंट है।
यस सर।
एक मान लो मैंने ऐसे लिख दी तो ये सिंगल लाइन कमेंट है, this is a program, ठीक है। आप मल्टी लाइन कमेंट कर सकते हैं। मल्टी लाइन कमेंट करने के लिए आप क्या करते हैं? <coughs>
या तो ट्रिपल कोट्स लगा सकते हैं या फिर हैश को ही बार बार।
ऐसे ऐसे ऐसे, हाँ, तो फिर वो तो फिर वो मतलब हैश को तीन बार लिख लिया तो तीन लाइन में हो गया।
Yes sir.
तो आप या तो हैश को अपना जितनी बार लिख रहे हैं वो हो ही गया, this is a, फिर मान लो मुझे लाइन भर गई होती मल्टी लाइन, और फिर मान लो कमेंट, फिर आप तीन कोट ऐसे लगा के बंद कर देंगे, तो ये आपकी क्या कहलाएगी, तुम्हारी मल्टी लाइन कमेंट हो जाएगी। तो कमेंट की कहानी क्लियर हो गई होगी। इसके बाद Identifiers, identifiers आपको पता है किसी भी प्रोग्राम एलिमेंट को जो आप नेम देते हैं, name given to any program element.
Yes sir.
अब देखो फंक्शन, जब हम अपना फंक्शन बनाते हैं, मान लो मैंने सम नाम का फंक्शन किया डिफाइन लिख के, है ना, तो यहाँ पे क्या है ये देखो, इसके अंदर टोकन की बात करें तो ये कीवर्ड या रिजर्व वर्ड हो गया, और ये क्या है जो आपने फंक्शन किया यानी Function का नाम दिया आइडेंटिफायर से, और ये आपके क्या हो गए?
Word. Yes sir. Identifier.
पंचुएटर्स या Delimiters, ठीक है, कॉलन, ये तीनों चीजें।
Delimiter.
Is it clear? अब एक बात है, जो बना बनाया फंक्शन है ना, वो भी किसमें आ रहा है? आइडेंटिफायर में आ रहा है। क्यों? कभी तो उसने किसी ने बनाया होगा ना और डिफाइन करके रख दिया। दो तरीके के फंक्शन हो गए ना, इनबिल्ट और यूजर डिफाइंड। तो जो इनबिल्ट को आप नेम देते हैं वो भी तो किसी ने दिया ही होगा ना अपना आप। समुद्र मंथन में तो आया नहीं था ये, किसी ने बनाया ही है। जैसा आप यहाँ पे बना रहे हैं तो यूजर डिफाइंड फंक्शन एंड जो आपका इनबिल्ट फंक्शंस हैं दोनों क्या कहलाएँगे आपके? आइडेंटिफायर्स ही कहलाएँगे। Is it clear? तो इसलिए उसको आइडेंटिफायर में काउंट कर लेंगे। ओके आकांक्षा, ठीक है। अब इसके बाद इसका मैं अभी जो हमने पढ़ा कि मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है, मैक्सिमम लेंथ जो हम दे सकते हैं आइडेंटिफायर्स की
Seventy nine
seventy five.
79, जो यूज कर सकते हैं capital A to Z, small A to Z, 0 to 9 और ओनली अंडरस्कोर,
underscore.
है ना, अंडरस्कोर not hyphen. ठीक, आपको पता है capital A is not equals to small A. ठीक, कीवर्ड का इस्तेमाल नहीं कर सकते, कीवर्ड कांट बी यूज्ड। मेरे ख्याल से ये सारी बातें क्लियर होंगी, तो अब इसमें ज्यादा टाइम बर्बाद करने की जरूरत है नहीं।
Yes sir, same ही है सर रूल तो आइडेंटिफायर वाले तो।
<coughs> रूल सारे आइडेंटिफायर के सेम है, कोई अलग चीज नहीं है। फर्स्ट लेटर डिजिट नहीं होता, first letter can't be a digit, digit नहीं हो सकता, अंडरस्कोर हो सकता है, ध्यान रखना। ठीक, वो सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सेम ही है।
यस सर।
फिर इसके बाद आपके पास कीवर्ड तो आपको पता ही है, कीवर्ड क्या होता है, रिजर्व वर्ड्स। कीवर्ड को क्या बोलता है, रिजर्व वर्ड, जिनका कोई प्री डिफाइंड मीनिंग होता है उसको क्या बोल देता है हम, कीवर्ड बोल देता है। लाइक आपके पास इफ हो गया, ये कीवर्ड है। ठीक है, अगर मैं कह दूँ कैपिटल if तो ये क्या है,
ये आइडेंटिफायर।
ये आइडेंटिफायर है, कोई भी नाम किसी को नाम दे सकते हैं, इफ देना आपका मन करे आपका तो दे सकते हो। ठीक, तो इफ हो गया, फॉर हो गया, ये सब क्या है आपके पास <coughs> कीवर्ड, कीवर्ड्स हो गए। और कितने कीवर्ड्स है अभी,
Thirty three.
33 keywords है। चलो ये लाइन भी लिख ही लो, करते करते चीजें ध्यान हो जाती हैं। ये इतनी बड़ी चीजें नहीं, मान लो पेपर में आ जाती मगर ये तो भाई साहब नंबर ले ही जाते जबरदस्ती का, समझ रहे हो। तो ये छोटी छोटी मगर मोटी बातों के लिए मैंने सोचा एक बार देख लिया जाए, क्योंकि मान लो क्वेश्चन हमने ऑपरेटर्स या चीजें करने के लिए बुक में उस हिसाब से तो चीजें नहीं मिली जैसे ऑपरेटर्स का मैं ढूंढ रहा था, लेकिन वो वाला काम तो हो ही गया।
Yes sir.
फिर इसके बाद लिटरल या कांस्टेंट, आपको लिटरल या कांस्टेंट आप कहो तो कितने तरीके के होता है, स्ट्रिंग लिटरल हो सकता है। स्ट्रिंग लिटरल का मतलब अब आपने सपोज किसी को वैल्यू दी राजू, तो ये हमारे एक स्ट्रिंग लिटरल ही तो है। हमने ले लिया ए, ये भी स्ट्रिंग लिटरल है, है ना।
Yes sir.
राम कुमार किसी को दे दिया, ये भी स्ट्रिंग लिटरल है। ठीक है, इंटीजर लिटरल हो सकता है। इंटीजर लिटरल के लिए मतलब जैसे 10 20 माइनस पच्चीस कुछ भी दे रहे हैं, इंटीजर लिटरल हो गया। फ्लोट लिटरल हो सकता है, ये क्या हो गया माइनस टू पॉइंट फाइव, है ना, बारह पॉइंट तीन पांच। ओके, क्लियर हो गया, और लिखने की जरूरत ना है।
Yes sir.
और इसके बाद क्या हो सकता है, बुलियन। बुलियन में आपको पता है बच्चों ये दोनों कीवर्ड भी हैं, ट्रू टी कैपिटल है और फॉल्स में एफ कैपिटल है, ठीक है।
और ये कैपिटल होते हैं।
और एफ <clears throat> और इसके बाद नन भी एक लिटरली हो गया है ना। फिर ऑपरेटर्स तो आपको सारे पता ही हैं ऑपरेटर्स, ओके। तो ऑपरेटर्स का डिस्कशन करना बेकार है, पंचुएटर डेलिमीटर भी आपको पता ही थे, तो कहानी खत्म। ये सारी तुम्हारी किसकी लिटरल्स की बात थी। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको टोकन में क्या बताई है,
कमेंट काउंट नहीं होता।
कमेंट काउंट नहीं होंगे, ठीक है। रन करने के लिए हम क्या करते हैं, F5 का इस्तेमाल।
F5
अब वेरिएबल है, कोई भी वेरिएबल हो गया, वेरिएबल का मतलब क्या है, जिसकी हम प्रोग्राम की रनिंग के दौरान चीजें चेंज कर सकते हैं। ए, हर वेरिएबल की सी में या हर ऑब्जेक्ट के लिए, सॉरी पाइथन में तीन चीजें होती हैं। क्या क्या है वो तीन चीजें?
वेरिएबल, फंक्शन और कांस्टेंट.
<laughs> मैं कह रहा हूं मान लो मैंने ए लिखा है ना, ए बराबर पंद्रह लिख दिया, तो ए की तीन चीजें होती हैं।
Yes sir.
एक तो ए के पास कोई वैल्यू है,
Yes sir.
और ए की कोई आईडी होगी मतलब एड्रेस, और ए का Type होगा।
Okay.
तो टाइप के लिए आप फंक्शन लगाते हैं ना, type of A, ID of A, और वैल्यू मतलब प्रिंट ए कर रहे हैं तो इसकी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी।
Yes sir.
तो ये क्वेश्चन बन सकता है, मान लो कितनी तरीके वेरिएबल की कितनी चीजें होती हैं, तो हर वेरिएबल की क्या होती है, तीन चीजें होती हैं, वैल्यू, आईडी, टाइप। ये वहां पे भी होती थी। प्रिंट ए कर रहे थे आप सी में तो ए की वैल्यू प्रिंट होती थी, एम परसेंट ए करते थे तो उसका एड्रेस मतलब आईडी प्रिंट होती थी।
Yes sir.
टाइप, तो टाइप में आप वहां पे लगा सकते थे ना, कौन सा लगाते थे टाइप के लिए? टाइप उसमें पता करने के लिए एक्सप्लिसिटली कुछ नहीं था कि इंटीजर है या फ्लोट है, बट हम साइज वगैरह के लिए साइज ऑफ लगाते थे, ठीक है। तो ये चीजें टाइप देखने के लिए वहां पे नहीं था हमारे पास कि इसका टाइप क्या है। अगर मैं टाइप प्रिंट करना चाह रहा हूं किसी चीज का तो टाइप प्रिंट करने का ऑप्शन वहां पे नहीं था। यहाँ पे तो है ना, ए बराबर पंद्रह लिख दिया आपने, आप टाइप ए प्रिंट करें तो आपको क्या आएगा, क्लास इंट, कि किस क्लास से बिलोंग कर रहा है, इंटीजर क्लास से। आता है कि नहीं आता है?
Yes sir.
ठीक। और इसके बाद <coughs> डेटा टाइप, तो डेटा टाइप आपको पता है, डेटा टाइप कौन से हो गए सी इसके अंदर। डेटा टाइप पे डिस्कशन की जरूरत कुछ है नहीं। इंटीजर हो गए, इंटीजर में कई, ये मैंने जो बच्चों बताए थे ना, अगर मैं लिख दूं जीरो ओ पंद्रह और मान लो एक्स बराबर, और प्रिंट कर दूं मैं एक्स को, क्या प्रिंट होगा?
ऑक्टल वैल्यू प्रिंट हाँ।
तेरह।
हाँ तो ऑक्टल वैल्यू मतलब कौन बताएगा, कोई और आएगा कहीं से?
सात।
सेवेंटी वन।
ये फिर तो बहुत बढ़िया है। और इसका
ओ
सात लाख पंद्रह,
थर्टीन आएगा।
तेरह सर ऑक्टल वाले का तो तेरह आएगा और हेक्सा वाले का आएगा सोलह और पाँच इक्कीस।
बहुत जल्दी कर ले रहे हो बेटा। सिलेबस में आपके ये है ना, जो वो है ना सिलेबस में number system is in your syllabus, number system और इसके एंड और नॉट गेट सारे उनके लॉज, तो कम से कम नाम याद कर लो बैठ के, और लॉज भी कर लो, मिनिमाइजेशन करके देख लो उसकी। A plus A equals to A कौन सा लॉ है,
आइडेंटिटी लो।
कौन सा आइडेंटिटी लॉ है? अच्छा
नहीं,
ये कौन सा है फिर?
ये वाला आइडेंटिटी है।
पहला आइडेम्पोटेंट है शायद।
हाँ, आइडेम्पोटेंट है। Yes sir.
और ये आइडेंटिटी है। अच्छा तो ये कौन सा है फिर?
ये भी आइडेंटिटी है।
अच्छा ये भी आइडेंटिटी है, ये भी आइडेंटिटी है। ये वाला है आपका आइडेम्पोटेंट लॉ, ठीक है।
Yes sir. Idempotent law.
और ये वाला जो है ना वन प्लस ए, हो क्या रहा है, one plus A equals to फिर भी ए ही आ रहा है, it is dominance of A, तो ये डोमिनेंस लॉ है।
अच्छा हाँ, डोमिनेंस लॉ।
नहीं sir, dominance तो
और यहाँ पे one dot A equals to A identity के लिए मैंने वो बताया था कि जो ऑपरेशन के बाद इफेक्ट ना डाले, that is called identity. तो ये है आपका आइडेंटिटी लॉ। वन की डॉट होने के बाद भी क्या रहा आपका, ए ही रहा। Is it clear और नॉट?
हम्म हम्म ठीक है।
सर डोमिनियंस तो फिर बाहर वाले की होनी चाहिए ना सर।
अब जैसे बाहर वाले की मतलब
तो ये तो डोमिनियंस लो नहीं होगा ना, आइडेंटिटी लो ही होगा ये। वन प्लस ए वाला भी ए ही बन रहा है क्योंकि ये।
भेजेंगे अभी उसमें, मतलब भेज देंगे, चेंज करवा लेंगे इसे।
Okay sir.
भाई साहब zero plus A equals to A आता है आइडेंटिटी। अगर आपने कभी वो पढ़ा हो ना ग्रुप थ्योरी या कुछ समथिंग, तो वहां पे आप आइडेंटिटी जब पढ़ेंगे ना तब आप ये पाएंगे कि आइडेंटिटी क्या होती है। आइडेंटिटी और इनवर्स का कॉन्सेप्ट होता है ना ग्रुप थ्योरी जब आप पढ़ते हैं कि ग्रुप कौन सा होता है, पहली चीज कम्यूटेटिव होना चाहिए, फिर क्या होना चाहिए था वो, दूसरा लॉ कौन सा होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होना चाहिए, फिर आइडेंटिटी को फॉलो करना चाहिए। सॉरी पहला वो नहीं होता, पहला होता है कि रिफ्लेक्सिव होना चाहिए। रिफ्लेक्सिव होता है कौन सा होता है, क्लोजर, क्लोजर होना चाहिए, क्लोजर प्रॉपर्टी फॉलो करना चाहिए, फिर डिस्ट्रीब्यूटिव होना चाहिए, फिर इसके बाद आइडेंटिटी, फिर इनवर्स, और अगर उसे हम अबेलियन ग्रुप बोलते हैं तो उसके लिए पांचवी प्रॉपर्टी वो मांगता है, यानी वो कम्यूटेटिव होना चाहिए, A dot equals to B dot A वाली प्रॉपर्टी भी वो फॉलो करना चाहिए। तो जहां आइडेंटिटी पढ़ता है ना, तो आइडेंटिटी वो होती है जो ऑपरेशन के बाद इफेक्ट ना डाले। और इनवर्स कभी भी पढ़ते हैं ना, तो इनवर्स वो होता है जो ऑपरेशन के बाद आइडेंटिटी दे उस पर्टिकुलर ऑपरेशन की। समझ आ रही है कि नहीं? तो जैसे अगर हम मल्टीप्लीकेशन में बात करते हैं, जैसे प्लस में बात करें तो प्लस की आइडेंटिटी क्या होगी थी, जीरो। तो फाइव प्लस जीरो क्या आता है, फाइव। और अगर जीरो उस पर्टिकुलर चीज से बिलोंग कर रहा है तो हम क्या कहते थे, अब जैसे कई बार हम चीजें पढ़ते हैं ना, हर चीज काम आती है जिंदगी में, हर चीज काम आती है। आप कभी भी चीजें, अब जैसे ये तू कंफ्यूज हो भी कर ले भाई। अब जैसे zero dot A equals to zero आएगा, zero dot anything will be zero, that is the dominance of zero.
Yes sir.
और one plus anything equals to, sorry, और ए लिख दिया हमने यहाँ पे, तुम ये भी ना बता रहे लॉ गलत लिखा हुआ है,
यस सर, मैं बोल रहा था, आप बोले कि change करवा दूंगा।
तो भाई साहब one plus A equals to A तो हो ही ना सकता ना। तो आप इस चीज को सुधार करें, लॉ थोड़ी सुधरेगा,
हाँ yes sir. Yes sir.
ठीक है। अब यहाँ पे one dot A equals to A, अब मैं तो वो बना रहा था ना आपका, जैसे आपने कहा मैंने कहा चल ऐसा करके देख लेता हूँ, तो यहाँ पे ये दोनों चीजें क्या है, डोमिनेंस।
Yes sir.
अब मैंने जीरो वाली लिखी तब दिमाग में ऊपर दिखा ना कि ये नीचे एक ऐसे लिख दिया। अब जब आइडेंटिटी लिखी है तो आइडेंटिटी लॉ लिखते हुए क्लियर है, आइडेंटिटी वो चीज होती है जो ऑपरेशन के बाद इफेक्ट नहीं डालती। तो one dot anything will be that thing only, कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो that is the identity law for multiplication and it is the identity law for addition. आई समझ में बात? अब जैसे मैं आपको आइडेंटिटी और इनवर्स की बात बता रहा था, तो जैसे आपको ये चेक करना होता था, मान लो कि नेचुरल नंबर्स का सेट आपको चेक करना है whether it is a group और not group. अब आपको नेचुरल नंबर्स पता है कहां से शुरू होते हैं, वन टू थ्री से कहां तक, एन तक।
Yes sir.
अब अगर इसका पहला लॉ देखने के लिए ग्रुप वो होगा जो चारों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करे, शुरू की चार, जो शुरू की दो करता है उसे केवल क्या बोलते हैं, सेमी ग्रुप बोलते थे, ठीक है। ऐसे करके कहानी होती थी। तो फिलहाल पहला था क्लोजर प्रॉपर्टी। क्लोजर प्रॉपर्टी मतलब ए कॉमा बी अगर आप एन में से उठा रहे हैं तो इनका प्लस बी, और ये पूछ रहा है ओवर प्लस मान लो, या ओवर मल्टीप्लीकेशन भी पूछ सकता है, ओवर प्लस ओवर मल्टीप्लीकेशन। तो ओवर प्लस चेक करने का तरीका था ए प्लस बी अगर बिलोंग कर रहा है एन से, तो आप यहां से कोई भी ए और बी सेट में से उठाओ, क्या इनका प्लस बी सेट में होगा? बोलो,
Yes sir होगा।
है ना। अब A plus B plus C अगर आप करेंगे, और या क्या ये बराबर आएगा इसके, सेकंड प्रॉपर्टी सेटिस्फाई है, where A comma B comma C belong कर रहे हैं नेचुरल नंबर से, ये बात भी प्रूव्ड है, है कि नहीं है।
यस सर, सही है।
अब तीसरी बात आइडेंटिटी की आई। आइडेंटिटी वो चीज होती है जो ऑपरेशन के बाद रिजल्ट इफेक्ट ना करे। अब क्या जीरो बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से? नहीं कर रहा, तो बस अगली प्रॉपर्टी चेक करने की जरूरत नहीं है।
नहीं कर रहा।
That means natural number is called only group on operation plus, तो ये क्या कहलाएगा, सेमी ग्रुप ओनली।
semi group.
यानी एन प्लस को आप क्या बोल सकते हैं, सेमी ग्रुप बोलेंगे, not group. अब अगले पे आ जा, अगर नेचुरल नंबर तो ये मल्टीप्लीकेशन पे चेक करना होता, पहला लॉ सेटिस्फाई है, ए कॉमा बी अगर बिलोंग कर रहे हैं एन से, तो क्या इनकी मल्टीप्लीकेशन बिलोंग करेगी नेचुरल नंबर से? करेगी।
जी सर करेगी।
अब ए मल्टीप्लाई बी, और क्या ये बिलोंग करेगा, क्या ये इक्वल है where A comma B comma C belong कर रहे हैं नेचुरल नंबर से?
Yes sir.
करेगा। अब तीसरा <clears throat> मल्टीप्लीकेशन की आइडेंटिटी क्या होती है जो ऑपरेशन के बाद इफेक्ट ना डाले?
करेगा।
<clears throat> That is one.
Yes sir.
तो वन डॉट एनीथिंग यानी a equals to a dot one, और वन बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से, यानी ये प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई है। अब इनवर्स आप में से बताएँगे इनवर्स सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
सेटिस्फाइड है।
एनीवन? अब ये मत सोचो, एक तो पाँच मिनट में आपको मैंने ग्रुप थ्योरी की चीज बता दी जो आदमी उलझते रहते हैं दुनिया भर की चीजों में, ठीक है? बोलो।
कर जाएगा सर, इनवर्स भी कर जाएगा।
अच्छा, इनवर्स क्या होता है बेटा? जो ऑपरेशन के बाद आइडेंटिटी दे। आइडेंटिटी क्या है इसकी? अब अगर ए बिलोंग कर रहा है ना किससे, नेचुरल नंबर से, तो one upon a does not belong to natural number.
हम्म। अच्छा, वन बाय वाला है।
अब ए की डॉट को वन डॉट ए से करेगा तभी तो इक्वल टू वन आएगा, ऑपरेशन की आइडेंटिटी आएगी। वन चाहिए मुझे, कैसे आ जाएगा?
ओके।
तो यानी अगर बात करूँ ना क्यू की, इनटू क्यू क्या है, रेशनल नंबर डिविजिबल वाले, वो करेगा बिलोंग, वो होगा ग्रुप, ये नहीं कहलाएगा।
नहीं आएगा।
आई समझ में बात? अब जैसे मैं प्लस की बात करूँ तुझे समझाने के लिए, अगर मैं होल नंबर की बात करूँ over plus, it is group.
Okay sir.
ये ग्रुप होता है, क्यों? पहली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी, ए कॉमा बी जो डब्ल्यू से बिलोंग कर रहे हैं करेंगे कि नहीं, उनका प्लस भी करेगा, सेकंड वाली भी हो जाएगी, उसे छोड़ दे, थर्ड वाली जीरो बिलोंग करता है डब्ल्यू से, तो zero plus A equals to क्या आएगा, ए।
Yes sir.
क्या रिजल्ट फर्क डाला इसने, इसलिए आइडेंटिटी लॉ सेटिस्फाई। और फोर्थ वन, अब बात क्या हो गई, इनवर्स, तो यहाँ पे भी इनवर्स नहीं आ पाएगा। रीजन, इनवर्स क्या होगा अब, ए, ए कोई नंबर ले लिया तो ए अगर डब्ल्यू से बिलोंग कर रहा है तो माइनस ए डब्ल्यू से बिलोंग नहीं करता, तो जीरो नहीं आ पाएगा।
Yes sir.
और अगर तू इसका क्या ले ले, नेगेटिव नंबर को कौन सा बोलते हैं, होल नंबर के बाद कौन सा आता है, तो इसमें शुरू की तीन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होती है, इसे भी कुछ बोलते थे रियल, अरे नेगेटिव वालों को क्या बोलते हैं, इंटीजर्स। अगर इंटीजर्स की बात करूँ मैं, तो अगर ये आई से बिलोंग कर रहा है तो इंटीजर आपका क्या बन जाएगा, क्योंकि तुझे पता है अगर दस पड़ा है इंटीजर में बिलोंग कर रहा है तो माइनस दस भी किससे बिलोंग करता है, इंटीजर से belong करता है।
Yes sir, integer से करता है।
और दस प्लस माइनस दस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, Zero.
Zero.
That means inverse भी सेटिस्फाई हो रहा है। क्लियर हो गई बात? चलो छोड़ो, वापस आ जाओ।
Yes sir.
अब ये लॉ कौन सा है तुम्हारा, ये है, और ये तुम यहाँ से आ गए थे पाइथन से। तो फिलहाल आपको ये काम मत करिए, मैं कुछ चीजें मान के चल रहा हूँ आपने कर रखी है और आपको बहुत अच्छे से आती है, तो, तो डी ट्रिपल एस बी में गच्चा खाते रहोगे। ये एक दो लॉ जरूर पूछ लेता है वहाँ पे, तो लॉ बिल्कुल याद कर लीजिए। और याद जब तक करोगे ना जीवन में कोई भी चीज, तब तक यही होता रहेगा जो तुम्हारे साथ हो रहा है। ठीक है, हम चीजें इसलिए नहीं बोलते क्योंकि चीजें रिलेटेड हमें और चीजें पता है, याद ना है पता है। ठीक है, Dominance law हमने ऐसे ना याद कर रखा कि देख के आँखों से ये पहचान रखा है कौन सा डोमिनेंस है, या आइडेंटिटी लॉ ऐसे ना याद कर रखा कि ये कौन सा आइडेंटिटी लॉ है।
Yes sir.
हमने ऐसे कर रखा है कि आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है, जो ऑपरेशन के बाद इफेक्ट ना डाले। तो देख के ही पता चल रहा है ना, one dot A equals to क्या आ रहा है, ए। क्या ये ऑपरेशन के बाद इफेक्ट नहीं डाल रही चीज पे, इक्वल्स टू वन आ रहा है, इफेक्ट तो डाला ना, तो ये आइडेंटिटी कैसे हो जाएगी? आई बात समझ में?
Yes sir.
ओके चलो खैर इसे छोड़ते हैं। तो यहाँ पे और ये कन्वर्जन इतनी देर में कर रहे हो फिर तो बहुत बढ़िया काम कर रहे हो। तो कन्वर्जन वगैरह कर लें, उसको पढ़ लें, काम आएगा आपके। ओके
Okay sir.
अब म्यूटेबल इम्यूटेबल डेटा टाइप और ज्यादा डिस्कस मैं कर नहीं रहा, इसी के लिए लिख रखा था। अच्छा सीक्वेंस कौन कौन से होते हैं? सीक्वेंस डेटा टाइप कौन से हैं?
Sequence string, list, tuple,
String, लिस्ट एंड टपल।
बस।
और सेट,
सेट तो अलग ही होता है सर।
सेट अलग इसलिए होता है, अब देख सीक्वेंस वाले कौन से होते हैं, स्ट्रिंग लिखी तूने राजकुमार, तो क्या इसके ऑर्डर मैटर ना करते?
यस सर।
जे के बाद ही के आ रहा है ना, करते हैं ना।
करता है sir.
लिस्ट में भी यही खेल है, तुम आगे पीछे लिख रहे हो, अब अगर तुम इंडेक्स से प्रिंट करोगे तो वही होगा।
Yes sir.
सेट में क्या है, सेट अनऑर्डर्ड होता है, तुम आगे लिखो पीछे लिखो, इससे सेट में, सेट में मतलब वन टू थ्री लिख या थ्री वन टू लिख या थ्री टू वन लिख, कोई फर्क ना पड़ रहा, सबका मतलब सेम ही है। या तुम ऐसा भी लिख दो ना three one one two two one three, it is also same.
Yes sir.
आपको पता है रिपीटेशन भी सेट पे कोई फर्क नहीं डालता, इसलिए सेट बिल्कुल अलग है। अरे क्लियर हो गया। और Mapping, mapping कौन कहलाता है?
Yes sir.
डिक्शनरी।
Dictionary.
और इसमें कौन सा यूज करता है? ये हैश, हैशिंग यूज करता है, है ना।
जी।
तो ये चीजें छोटी छोटी हैं, ध्यान रखनी है, करते हुए हमने करी थी तो मैं इसमें अब डिटेल में नहीं जा रहा। और आपको म्यूटेबल और इम्यूटेबल भी पता होने चाहिए, कौन कौन से म्यूटेबल है और कौन कौन से इम्यूटेबल है। तो म्यूटेबल कौन कौन से होते हैं उतना ही देख लो। लिस्ट को चेंज आप
सेट,
List,
कर सकते हैं,
डिक्शनरी और लिस्ट।
list set और डिक्शनरी।
लिस्ट और
सेट और डिक्शनरी।
सेट और
अच्छा लिस्ट हो गया, सेट हो गया और डिक्शनरी हो गया। इनमें चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं। ओके, इम्यूटेबल आपको पता है, int, float, complex, boolean, string, tuple, ये सारी सारी चीजें क्या कहलाती हैं आपकी? इम्यूटेबल कहलाती है ना।
इम्यूटेबल।
अच्छा, आइडेंटिटी ऑपरेटर, मेंबरशिप ऑपरेटर कौन से होता है? मेंबरशिप ऑपरेटर
मेंबरशिप होते हैं इन और not in.
यानी वो उसका मेंबर है या नहीं है। जैसे आपने मान लो ये चेक कर लिया आई इन स्ट्रिंग, ये क्या दे देगा आपको? ट्रू दे देगा, है ना। जेड not in string, ये आपको क्या देगा?
True, true.
ये भी ट्रू दे देगा। इन लगाते तो फॉल्स दे देता। इसके बाद मेंबरशिप के अलावा एक और ऑपरेटर होता है इसी तरीके के, क्या क्या नाम है बोलो उनका? Identity,
Identity is not is वाले।
आइडेंटिटी ऑपरेटर is और not is, है ना।
Yes sir.
जैसे कैसे यूज करते हैं उसको?
टाइप ऑफ के साथ के टाइप ऑफ is type ऑफ ये वाला।
अब जैसे हम जनरली आईडी आईडी चेक करते हैं, है ना। मान लो ए बराबर दस और मैंने लिख दिया मान लो for example B equals to A. आपको पता है अगर मैं ये कर दूं बी इक्वल्स टू मैं डाल दूं पंद्रह और फिर प्रिंट करूं ए को, तो क्या प्रिंट होगा?
15।
है
नहीं, नहीं 10।
तो बच्चों बात वही है, दस प्रिंट होगा। हुआ क्या है, ए बराबर दस बना तो कोई बॉक्स था उस पर ए पॉइंट कर रहा था, है ना,
जी।
कर रहा था। अब जैसे ही आपने बी बराबर ए लिखा तो बी भी इसको ही पॉइंट करने लग गया। अगर आप यहां पे अब ये चेक कर लेते हैं ना ए is B, तो आपको क्या मिल जाता, ट्रू मिल जाता ना।
ट्रू।
तो ये चीज है, हम जैसे मतलब यहाँ पे हम एक काम और करके देख सकते हैं, आईडी ऑफ ए प्रिंट करें और आईडी ऑफ बी प्रिंट करें, दोनों क्या आएंगी, सेम आएंगी, क्योंकि दोनों सेम मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहे हैं। अब ये दो काम करने से बढ़िया आप ये सिर्फ कर लो ए is B, तो अगर ए is B true आ रहा है that means दोनों सेम लोकेशन को पॉइंट कर रहे हैं, that means ID of both are same. अब मान लो बी इक्वल्स टू जैसे ही आप पंद्रह कर देंगे तो बी इसको पॉइंट ना करके अब बी किसको पॉइंट करने लगेगा, किसी पंद्रह नाम की लोकेशन को। अगर आप अब यहां पे चेक करते हैं ए is B तो आपको मिल जाएगा फॉल्स। क्लियर हुआ? अगर आप ये चेक करते ए is not B तो ये आपको क्या मिल जाता, ट्रू। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी कौन सा बोलते हैं इसको,
यस सर.
ठीक है। अब एक नई कहानी, एक चीज और आपके लिए थी, कन्वर्जन। आपको पता होगा कन्वर्जन किसको बोलता है, किसको बोलता है कन्वर्जन? चेंज करना वैल्यूज को,
टाइप करो अंदर मतलब एक्सप्लिसिट या इम्प्लिसिट।
टाइप कन्वर्जन कर लेते हैं। टाइप कन्वर्जन दो तरीके का हो गया, इम्प्लिसिट कन्वर्जन और एक्सप्लिसिट कन्वर्जन, ठीक है।
और एक्सप्लिसिट।
एक्सप्लिसिट कन्वर्जन का दूसरा नाम क्या है आकांक्षा? मतलब मैं कह रहा हूं टाइप कास्टिंग। टाइप कास्टिंग कौन सी होती है, इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट?
एक्सप्लिसिट।
एक्सप्लिसिट होती है। अब आपने type casting word C, C plus plus सब जगह सुना भी है। जब हम टाइप कास्ट करते हैं किसी का रिजल्ट के टाइप को कास्ट करना क्या कहलाता है, टाइप कास्टिंग कहलाता है। वो यहाँ पे भी होती है, जैसे कि आप चेंज करते हैं, कैसे लिख दिया आपने, तो इसे बोलते हैं हम टाइप कास्टिंग भी, ठीक है। और मतलब ये इसको दूसरा नाम हो गया। एग्जाम्पल हो गया, मान लीजिए, मान लीजिए ए इक्वल्स टू लिखा है 5.2 और बी इक्वल्स टू मैं अगर ऐसा लिख देता हूं इंट ऑफ ए, अगर आप प्रिंट कर रहे हैं किसको, बी को प्रॉम्प्ट में, तो क्या आउटपुट प्रिंट होगी,
5।
Five.
5 प्रिंट होगा, क्योंकि आपने फोर्सफुली ए को कन्वर्ट किया था किसमें, इंटीजर में, and then you assigned that value to B.
B.
That means if you want to print B now it will print 5, ठीक है। तो फोर्सफुली जहां पे आप चेंज कर रहे हैं वो चीज क्या कहलाता है, टाइप कास्टिंग कहलाता है, है ना।
जी।
मतलब यूजर इंटेंशन से कर रहा है, इंटेंशनली, ठीक है। तो वो क्या कहलाएगा तुम्हारा, टाइप कास्टिंग, यानी एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन कहलाएगा। इंप्लिसिट का दूसरा नाम क्या था, याद हो गौरव?
आकांक्षा, अनु, पढ़ा तो ध्यान दिया।
कोरे कोरेजन कोरेजन।
ऑटो का
हाँ, C O E R C I O N, coercion बोलते हैं इसको। किसको? इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन को। अ, इसका कोई एग्जांपल आकांक्षा दिमाग में आ रहा हो, इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन का कोई एग्जांपल?
इम्प्लिसिट का अम, हाँ, ए, अगर ए इक्वल्स टू हमने 5.2 कर दिया, फिर उसके बाद ए इक्वल्स टू हमने कोई स्ट्रिंग पास कर दी तो वो ऑटोमेटिकली उसको
हाँ, that
string.
Yes sir.
यही है, ऐसा करना चाह रहा, मान लो राजू कर दिया, तो अब ये टाइप कन्वर्जन है। It is dynamic टाइपिंग, it is डायनामिक टाइपिंग।
नहीं, तो हमने वो पढ़ी थी, क्या कहते हैं उसको,
पहले ये तो पढ़ लो ना कि ये क्या है। ये है आपकी डायनामिक टाइपिंग। अभी हमने पढ़ा था ना डायनामिक टाइपिंग क्या होती है, पाइथन सपोर्ट करता है डायनामिक टाइपिंग। मतलब अभी आपने इसका डेटा टाइप कुछ और कर रखा था, थोड़ी देर में कुछ और कर दो तो कर सकते हो, नो प्रॉब्लम एट ऑल, है ना। अब सोचो कुछ और। अरे ये भी तो पता होना चाहिए ना हमने जो अभी कहा है वो क्या है। समझ में आई गौरव? क्या इसे कह सकता हूं मैं Dynamic type casting, वो sorry implicit Dynamic typing है ना ये तो।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
जब हमने सीरीज करी तो उसमें आ, एक हमने डिक्लेयर करा था फाइव, सेकंड करा था मतलब वन पॉइंट फाइव, तो वो जो हायर वैल्यू है मतलब जैसे फ्लोट है तो फिर वो
हाँ, इम्प्ली
हाँ वेरी गुड वेरी गुड।
सबको फ्लोट कन्वर्ट कर।
अभी हमने रिसेंट में सीरीज किया, बिल्कुल लास्ट टॉपिक सीरीज किया है ना, किया कि नहीं?
Yes sir.
मान लो आपने एक छोटा सा प्रोग्राम मैं बनाऊं, इंपोर्ट पांडास एस पीडी, ये आपने काम किया, ठीक है।
Yes sir.
और आपने अब एस इक्वल्स टू मान लो पीडी डॉट, देखो सब स्मॉल में कर रहा हूं, लिखने का रीजन ये है कि आपको चीजें जब बार बार दिखती रहती है ना, one comma two comma three, अगर मैं ऐसा कर दूं और प्रिंट करूं एस को, what will be printed?
Zero one
zero पे वन, वन पे टू और टू पे थ्री, ऐसा आएगा।
वन पे टू जी।
और यहां नीचे लिखा आएगा क्या? इंटीजर सिक्सटी फोर और थर्टी टू what ever, ऐसा लिखा आता है ना।
D type int 64।
D type data, इसका डेटा का टाइप क्या है? इंट है, है ना, ऐसा लिखा आ जाएगा, है ना। मगर अगर मैं यहाँ पे 3.5 कर दूं, लिस्ट में तो वैल्यू किसी भी तरीके की हो सकती है ना, 3.5 करते ही वो अगर इसको 3.5 कर रहा है तो इन सबको अपने आप 2.0 कर देता है।
जी।
और ये चीज क्या कहलाती है? फ्लोट हो जाएगी अब इसका, क्योंकि डेटा टाइप, रीजन क्या है? Because series is what? Homogeneous. Homogeneous की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कराने के लिए वो automatically implicitly without your force वो इन चीजों को कन्वर्ट कर देता है इम्प्लिसिटली।
समझ में आ रही है कि नहीं? तो this is known as
ji.
Yes sir.
implicit type conversion और कोअर्सियन। अब मान लो ये टर्म पूछी जा सकती है भाई, मैंने जब वहां पे पढ़ाया था ना तब भी आपको इस चीज पे गौर, मैंने भी पहली पार्ट पढ़ी थी ये टर्म, इसलिए आपको बताई थी उस दिन जब शायद हमने ये किया था, मैंने इस पर गौर दिया था, इसलिए मुझे ये टर्म याद है। क्लियर हुई बात? और मैंने जब ये आपको सीरीज अभी परसों पढ़ाई थी तब मैंने आपको बोला भी था ये ऑटोमेटिकली इसका टाइप कन्वर्ट कर देता है।
Yes sir.
कोअर्जन मैंने नहीं बोला था, इम्प्लिसिटली बोला था, ठीक है। Is it clear हो गया क्या?
जी।
Yes sir.
तो मेरे ख्याल से देखो ये बन सकती है बच्चों बात, अब पता हो तो अच्छी बात है ना, वरना छोटी छोटी बात तो में ही काम अटक जाता है, है ना। अब आप इसके बाद चीजें पढ़ के देखेंगे ना, करके भी देखेंगे तो काम आपका हो जाएगा। ओके, अब मैंने आपको स्ट्रिंग के लिए मल्टी लाइन और ये भी चीजें पढ़ी थी, खैर वो मैंने लास्ट में कर दिया जिससे आपको तकलीफ ना हो। अगर मैं ए इक्वल्स टू ऐसे लिख रहा हूं राजू, सही है
नहीं, गलत है।
नहीं है सर, कोट बस सेम होने चाहिए।
है ना? अगर ए इक्वल्स टू राजू लिख रहा हूं तब ठीक है, दोनों साइड सेम होंगी, ऐसी रखो या ऐसी रखो, ठीक है।
सेम होने चाहिए। जी।
अगर मैं लिख दूं ए इक्वल्स टू राजू और अंदर इज और गुड, तब
नहीं, ये भी गलत है।
ये गलत है। और अगर मैं ऐसे कर दूं राजू is good, ये भी गलत है।
नहीं ये ठीक है सर।
नहीं, ये सही है।
ये ठीक है।
तो मैंने आपको बताया था, एक के अंदर आप दूसरी यूज कर सकते हो, मतलब अगर आप डबल कोट से काम कर रहे हो तो एंड डबल कोट्स होगी, बीच में सिंगल कोट यूज करते हो नो प्रॉब्लम एट ऑल, तो ये सही है।
जी।
तो ये छोटी छोटी चीजों का भी ध्यान रखना है, है ना। स्ट्रिंग के साथ आपको मैंने चीज ये भी बताई थी, मान लो अगर मैं स्ट्रिंग टू, मान लो string equals to Raju into three कर दूं, हो जाएगा,
हाँ।
है ना, मल्टीप्लीकेशन हो जाएगी।
हाँ राजू इंटू थ्री हो जाएगा।
और अगर मैं इसी काम को ऐसा कर देता राजू प्लस थ्री, तो
जी। तो नहीं होगा।
नहीं हो पाएगा सर।
हमें 3 जी।
यानी ये हो जाएगा, ये नहीं हो पाएगा। और अगर मैं ऐसे कर दूं string equals to Raju multiply three, तब,
ये भी नहीं होगा।
नहीं हो पाएगा सर।
और अगर मैं ये लिख दूं सॉरी प्लस थ्री, तब,
तब हो जाएगा।
हाँ ये हो जाएगा सर।
है ना। तो प्लस में क्या होना चाहिए, दोनों चीज स्ट्रिंग होनी चाहिए, कोई कंकटिनेट करता है। और इसमें क्या होनी चाहिए, एक चीज स्ट्रिंग और दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, नंबर होना चाहिए, तो वो आप काम कर देंगे, ठीक है।
स्ट्रिंग नंबर।
अब अगर क्वेश्चन एक ये भी फिर मतलब चैप्टर्स बदलते चले गए, जो मुझे चीजें जैसे टाइप ऑफ स्टेटमेंट कितने टाइप की होती है इसके अंदर, यहाँ पे आपके पास
थ्री टाइप
थ्री टाइप होती है। कौन कौन सी है आकांक्षा? तीन टाइप की स्टेटमेंट्स कौन कौन सी हो सकती हैं?
इफ
मतलब इफ आ गई तो
यही यही वाली पूछे ना इफ यही वाली पूछे ना इफ स्टेटमेंट्स.
नहीं, नल स्टेटमेंट एक तो नल ही हुई।
आकांक्षा देख, स्टेटमेंट अलग चीज है। स्टेटमेंट का मतलब आप कोई चीज लिख रहे हो तो वो चीज क्या कहलाती है? स्टेटमेंट। जैसे मैंने प्रिंट एक्स लिख दिया तो ये क्या है? एक स्टेटमेंट हो गई। समझ आ रही है?
Okay. हम्म
स्टेटमेंट क्या है? जो कुछ काम करती है, ठीक है। अब जैसे जो आप वो बता रहे हैं वो किसमें आएगा? सिलेक्शन में, ठीक है। कि मतलब <clears throat> अगर मैं बात करूं कितने टाइप की स्टेटमेंट है वो ये हो गया, ठीक है।
सेलेक्ट
वहां पे वो ये हो जाता है कि जैसे आइटरेशन हो सकता है, ठीक है, क्लियर।
जी।
आइटरेशन वाली चीजें होती हैं, सिलेक्शन होती हैं, यानी कंडीशनल स्टेटमेंट्स हो गए, सिलेक्शन स्टेटमेंट्स हो गए, मगर स्टेटमेंट के टाइप उसके अंदर जो स्टेटमेंट रहेगी वो, और आइटरेटिव या लूपिंग हो सकती है, वहां पे वो चीजें हो गई।
ओके।
वो एक तरीके, वो टाइप नहीं है, टाइप ऑफ स्टेटमेंट यही है, वो कंट्रोल फ्लो के टाइप है।
तो वो टाइप्स में आ गया बेसिकली।
फ्लो ऑफ कंट्रोल कैसे होगा वो उसका टाइप है।
ओके।
तो फ्लो ऑफ कंट्रोल कैसे हो सकता है? एक तरीके से सीक्वेंशियल हो सकता है, मतलब एक के बाद एक, जैसे आप नॉर्मल प्रोग्राम लिख रहे हैं वो हो गया, ठीक है।
हाँ जी।
और सीक्वेंशियल नहीं होगा तो कैसा हो सकता है? सिलेक्शन वाला हो सकता है, या उसी चीज को हम कंडीशनल बोल देते हैं, लाइक जैसे if, if else वाला, ये सारा क्या आ जाएंगे भाई, सिलेक्शन वाले हो गया ना, कंडीशनल कंट्रोल फ्लो।
जी।
अब ये सीधा सीधा थोड़ी जाएगा, इनकी बेसिस पे डिपेंड करेगा, ये ट्रू होगा तो ये चलेगा, फॉल्स होगा तो ये वाला चलेगा, ऐसे, ठीक है। अब कंट्रोल फ्लो आपका कैसा हो सकता है? आइटरेटिव भी हो सकता है, मतलब ये लूप वगैरह वाला हो गया, जैसे वाइल, या आपके पास वाइल एंड फॉर होता है, do while यहाँ पे नहीं होता है, ये चीज भी ध्यान रखनी है, है ना।
जी।
सीक्वेंशियल तो आपका लाइन से चल ही रहा है। स्टेटमेंट का टाइम पूछे तो यहाँ पे जैसे हम नॉर्मली आप सी, सी प्लस प्लस में पढ़ेंगे, अगर कभी आपने गौर किया हो तो स्टेटमेंट वहां पे भी होती थी। स्टेटमेंट आप वहां पे दो तरीके की बोलते थे, सिंपल स्टेटमेंट और कंपाउंड स्टेटमेंट,
Yes sir.
ठीक है। सिंपल स्टेटमेंट वो होती थी जो एक सिंगल लाइन प्रिंट एफ ये फलाना ढिमकाना आप लिख रहे हैं वो। कंपाउंड स्टेटमेंट वो होती थी जैसे जो कोई ब्लॉक में आ रही है, ठीक है। जैसे सी का हर प्रोग्राम आपने ये पढ़ा होगा, सी का हर प्रोग्राम एक कंपाउंड स्टेटमेंट होता है।
जी।
क्यों? मेन से शुरू होगा, एटलीस्ट इतना तो हर प्रोग्राम में होगा ही होगा, तो होगा तो यानी ये कंपाउंड स्टेटमेंट है।
हाँ, हाँ जी।
Is it clear?
जी।
तो यहाँ पे आपके पास स्टेटमेंट जो है ना, एक और स्टेटमेंट यहाँ पे जुड़ जाती है, एम्प्टी स्टेटमेंट। एम्प्टी स्टेटमेंट में कीवर्ड, मैंने बस इसके लिए इसको लिखा था, पास कीवर्ड हम यूज करते हैं एम्प्टी स्टेटमेंट के लिए। और इसका काम क्या है, मतलब कई बार हमें स्टेटमेंट देनी ही नहीं है, समझ रहे हो। जैसे मान लो आपका काम if,
सर इसको ही null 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 statement भी बोल देते हैं एमबीटी को।
हाँ नल स्टेटमेंट भी इसी का नाम हो गया न, क्योंकि ये कुछ काम नहीं कर रहा ना, नल स्टेटमेंट बोल देंगे।
अगर मान लो इफ में मैंने यहाँ पे लिखा कुछ, है ना, समथिंग, और यहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ, एल्स में ट्रू होगा मान लो एल्स में, फिर आपने एल्स ना लगा के एलिफ लगा रखा है, ठीक, और मान लो ग्रेटर देन वाला आपने प्रोग्राम बनाया था कुछ, एलिफ में आपने काम यहाँ पे एलिफ एल्स लगा के जो भी करना था वो आपने यहाँ पे कर दिया। अब इसका एल्स आप यहाँ पे लगा रहे हैं, समझ रहे हैं।
जी।
Yes sir.
अब अगर आपने यहाँ पे इसका ये एल्स लगा दिया, यहाँ पे कुछ करने के लिए है नहीं बेसिकली, तो आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, पास लिख सकते हैं। पास मतलब अगर इन सब पे चला तो पास करके बस नेक्स्ट स्टेटमेंट को रन कर देगा, इससे इसका कोई ताल्लुक है नहीं। तो मतलब ये इसलिए लिख दिया भाई टाइप ऑफ स्टेटमेंट अब आ जाए, दो टाइप की होती है, तीन होती है, अब सी वगैरह हमने पढ़ रखी है तो दो ही तरीके ही पता है, सिंपल और कंपाउंड, तो गड़बड़ हो सकती है, इसलिए इस चीज को एड ऑन किया मैंने। क्लियर हो गई क्या बात? और पास मतलब कीवर्ड भी ध्यान रहेगा ना, इससे पास कीवर्ड होता है। Is it clear?
Ji.
बोलो।
Yes sir.
Loop वूप का आपको अपना पता ही है। एक चीज, हाँ, लूप को कैंसिल, करंट लूप आप आइटरेशन कर रहे हैं, उस लूप उसे कैंसिल करने के लिए आप क्या यूज करेंगे? शॉर्टकट की। तो मैं कोशिश कर रहा हूं अगर कुछ भी हमें मिलती रहेगी ना, इस पेज पे डालते रहेंगे शॉर्टकट की को। अरे अगर आप ऐसा लूप बनाते हैं, मान लो वाइल, है ना, आई लिखा, आई की वैल्यू मान लो आपने लिख ली दस, ठीक है, while I less than equals to twenty, आपने यहाँ प्रिंट आई किया और आप I equals to I plus one करना गए भूल और इसे चला दिया, तो क्या होगा? अब ये चलता ही रहेगा।
जी।
Yes sir.
अब या तो आप इसे बंद करो, विंडो ही टर्मिनेट करो, या आपके पास सी में तो ये ऑप्शन होता नहीं था, उसको रोक सकते नहीं थे, वो फिर चलता ही रहता था। <coughs> यानी यहाँ पे है, मगर यहाँ पे क्या है, कंट्रोल प्लस सी, इससे आप क्या कर सकते हैं, इस कार्यवाही को रोक सकते हैं। मतलब जो चल रहा है उसको आप क्या करेंगे, अगर इनफाइ कैंसिल करने के लिए तो C for cancel, cancel infinite iterations.
इनफाइनाइट लूप को रोक सकते हैं।
समझ में आई क्या बात?
जी।
तो वो इस तरीके की चीज दे सकता है।
जी।
सर
और हाँ बता भाई।
सिक्स सिक्स थर्टी थ्री हो गए, आपको स्कूल के लिए तो देर नहीं हो रही है?
ओहो ओहो, ठीक है भाई, करते हैं फिर कार्रवाई शाम को। <clears throat> इस वाली पीडीएफ को मैं आपको भेज देता हूँ, ठीक है, ओके।
Okay sir.
जी भैया।
तो इसे आप करके देख लेना, मतलब ये हेल्पफुल रहेगा फिर बाकी चीजों में।
Yes sir.
कहाँ पे गया भाई?